Hello friends, welcome back to our channel. So आज हम इस वीडियो में बात करेंगे IndusInd BANK के बारे में। आप सभी को पता है कि IndusInd BANK और अ, ऐसे ही एचडीएफसी बैंक मैंने पहले बताया था। एचडीएफसी बैंक, आईसीआईसीआई बैंक और जितने भी दिग्गज बैंक हैं, सारे ही बैंक्स में अब रैली आ सकती है और अ, आने वाले टाइम में काफ़ी अच्छा लग रहा है मुझे बैंकिंग इंडेक्स। जैसे हमने कल भी बात की थी, कल मैंने ज़ेंसार टेक पे एक वीडियो डाली थी और वो ऑल टाइम हाई पहुंच गया है ज़ेंसार टेक भी। इसी के अलावा इन्फोसिस में भी काफ़ी अच्छी चाल आई है और मैंने एल टी आई माइंडट्री बताया था, वहाँ पर भी काफ़ी ज़बरदस्त चाल आई है। तो आईटी और बैंकिंग ज़बरदस्त लग रहे हैं। और जब मैं आपको बताता था आईटी और बैंकिंग इंडेक्स, उस टाइम पर कोई आपको बताता नहीं था, कोई आपको ये नहीं बोलता था कि बैंक और आईटी में पैसा डालना चाहिए, बिकॉज उस टाइम पर चल नहीं रहे थे। बट मैं हमेशा एक ही बात बोलता हूँ कि जब कोई इंडेक्स या कहीं पर भी कुछ पेन है और अच्छे स्टॉक्स, वही टाइम है एक्यूमुलेट करने का। हर वीडियो में मैं शायद आपको ये बताता भी हूँ as a retail investor, because जब आप एक्यूमुलेट करेंगे तो आप बड़ा पैसा बना पाएंगे। अदरवाइज़ आपको क्या होगा कि आप रैली में घुसने की कोशिश करेंगे और कभी घुस कभी आप ले पाएंगे सही प्राइस पे और कभी आप पीक पे फंस जाएंगे। तो ऐसा ना करें और accumulation is the best strategy, because ये जो मार्केट है एकदम पीक पे चल रहा है। हो सकता है दो चार परसेंट का नीचे डिप आ जाए और उसके बाद पे चलना शुरू हो, और जब ये डिप आएगा तो आप सभी को काफ़ी डिमोटिवेशन होगा। तो इसी तरह के आइडियाज़ मैं आपको अपने चैनल पर देता रहता हूँ कि कहाँ पर एक्यूमुलेट करें, कहाँ पर क्या लेवल्स हैं जहाँ पर कि आप एंट्री कर सकते हैं किसी भी स्टॉक में। और इसी तरह से आगे भी आपको आइडियाज़ मिलते रहें, उसके लिए आप मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, बिकॉज आप मेरे चैनल पर आ ज़रूर रहे हैं बट बेल आई आप सब्सक्राइब नहीं करें चैनल, तो वही एक तरीका है जिस जिससे कि आप मेरे चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं, मुझे सपोर्ट कर सकते हैं। और जब भी आपकी कोई क्वेरी होती है तो I I generally make sure that I respond to each and every query. तो आप मुझसे जुड़ भी सकते हैं इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए। हालांकि कोई रिकमेंडेशन मैं नहीं देता हूँ, सब सिर्फ मैं अपने व्यू आपके साथ शेयर करता हूँ। और आज की वीडियो में जैसे IndusInd BANK है, उस पर भी मेरा व्यू बहुत ही पॉजिटिव है और बहुत ही अच्छा लग रहा है मेरे को चार्ट पर। ये मैंने एक चैनल बनाया है जो कि अपवर्ड स्लोपिंग चैनल है और इस चैनल में ही ये काफ़ी टाइम से घूम भी रहा था। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर इसने कितना टाइम बताया है, ऑलमोस्ट जुलाई 2000, जून जुलाई 2023 से लेके, और ये निकला है इस चैनल से अभी हाल फिलहाल में दिसंबर में ही। तो दिसंबर में ये 14 तारीख को ही इसमें फ्रेश ब्रेकआउट आया है और वो ब्रेकआउट अपने इस चैनल के ऊपर आया है और उसके बाद इसने कंफर्मेशन भी दे दी है। तो अभी जो है आपके पास अगर ये पोजीशन बनी हुई है IndusInd BANK में, आप पुराने बने हुए हैं तो बिल्कुल बने रहिएगा। सिर्फ एक पड़ाव अभी बचता है और ये डेली का चार्ट है, आप ध्यान रखिएगा। डेली के चार्ट पर अभी जो आरएसआई का नंबर भी है वो 68 है, जो कि बहुत ही बढ़िया लगता है। इसमें आने वाले टाइम में अगर ये 1591 जो ये पुरानी है, मेरी ब्लू कलर की लाइन डाली हुई है मैंने, ये जो लाइन है आ, ये वाली जो लाइन है पंद्रह सौ इक्यानवे का जो लेवल है, अगर ये तोड़ता है, क्योंकि ये पुराना काफ़ी रेजिस्टेंस है, इसके ऊपर अगर चलना शुरू होगा तो काफ़ी अच्छा ट्रैक्शन देखने को मिल सकता है। इसको हम आ, सारे ही टाइम फ्रेम पर हम बात करते हैं, जैसे आपको पता ही है मेरे चैनल पर। और इसको अगर हम वीकली के चार्ट में कन्वर्ट करते हैं तो वीकली के चार्ट में आपको थोड़ा सा क्लैरिटी आएगी और थोड़ा सा दिखेगा कि कब का रेजिस्टेंस है। ये देखिए, ये जो रेजिस्टेंस है ये काफ़ी पुराना रेजिस्टेंस है और मैं थोड़ा स्क्वीज़ करके दिखाता हूँ इसको, तो आपको दिखेगा कि कि, किस तरह का यहाँ से आ, नीचे गिरा था। और यही एक लेवल है पंद्रह सौ इक्यानवे का, जहाँ पर कि ये इसने बार बार रेजिस्टेंस लिया है। ये देखिए कितनी बार रेजिस्टेंस लिया है इसने यहाँ पर ही, और यही एक लेवल है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है इसके लिए। तो पंद्रह सौ नब्बे सोलह सौ रुपये अगर ये निकाल लेता है तो फिर इसमें अच्छी खासी चाल आ सकती है और फिर आप इसमें बिल्कुल राइड कीजिएगा अपने प्रॉफिट को और बिल्कुल जल्दबाजी में निकलने की कोशिश मत कीजिएगा। आरएसआई का नंबर भी वीकली के चार्ट पर देखते हैं तो 71 है, जो कि बहुत ही बढ़िया है और ना ओवरबॉट में है और बहुत ही अच्छा ट्रैक्शन इसमें देखने को मिल भी रहा है IndusInd BANK में। एक बार मंथली के चार्ट पर देखते हैं मंथली के चार्ट पर कैसा प्लेस्ड है, और आप देखेंगे मंथली के चार्ट पर ये एक लास्ट पड़ाव 1590 का बचा है और 1590 अगर ये निकाल लेता है तो फिर आपको सीधे अट्ठारह सौ रुपये तक की जर्नी मिलेगी और 1800 अगर क्रॉस करता है तो फिर हो सकता है आपको 1980 2000 रुपये तक की रैली देखने को मिलेगी। 2000 की रैली इस बार मुझे लगता है कि कन्विक्शन के साथ आ सकती है और कोई भी इसमें हर्डल इतना बड़ा नहीं है, सिर्फ और सिर्फ 1590 का एक हर्डल है जो कि काफ़ी अच्छा खासा हर्डल है। तो अभी बीस रुपये ही है ऊपर, तो बीस रुपये तो अभी आपको अगले हफ्ते में हो सकता है निकल जाए और उसके बाद अगर ये ऊपर चलना शुरू हो तो आप इसमें एंट्री ले सकते हैं। और अभी अगर नहीं लिए तो एंट्री ले सकते हैं, अगर एंट्री ले रखी है तो एक स्टॉप लॉस लगा के रखिए और स्टॉप लॉस के साथ इसमें बने रहिएगा। तो स्टॉप लॉस भी मैं आपको बता देता हूँ स्टॉप लॉस किस लेवल पर होगा। स्टॉप लॉस आपको अगर रखना है, अगर आप स्विंग ट्रेडर हैं और आपने हाल फिलहाल में ही पोजीशन ली है तो पंद्रह सौ चालीस रुपये का एक स्टॉप लॉस रख लीजिए, जो कि ये रीसेंट ब्रेकआउट है। और अगर आप पुराने बने हुए हैं तो आपको एक पंद्रह सौ रुपये का स्टॉप लॉस रखना पड़ेगा, जो कि इसका twenty day exponential moving average है। तो ये दोनों ही जो लेवल्स हैं Swing Trading के, मैंने बताया पंद्रह सौ चालीस, और अगर आपने थोड़ा सा लॉन्ग टर्म के हिसाब से रखा है तो पंद्रह सौ रुपये का एक स्टॉप लॉस रखिएगा। पंद्रह सौ अगर निकलता है तो आपको चौदह सौ अस्सी तक आ सकता है, तो चौदह सौ अस्सी तक भी, तो पंद्रह सौ से चौदह सौ अस्सी रुपये तक की एक विंडो है जहाँ पर आप स्टॉप लॉस रख सकते हैं। इसमें मेरी कोई पर्सनल होल्डिंग नहीं है, तो आप ये ध्यान रखिएगा। बट स्टिल मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप जो भी पोजीशन ले या जो भी कुछ करें इस पर्टिकुलर Stock में, आप अपने financial advisor से ज़रूर डिस्कस करके लीजिएगा। अगर आपके कोई भी स्पेसिफिक क्वेरी है, किसी भी स्पेसिफिक Stock को लेकर कोई चार्ट आपको समझ नहीं आ रहा है, कुछ आप समझना चाहते हैं, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं और कमेंट सेक्शन में जब भी आप लिखेंगे और तो मैं हमेशा रिस्पॉन्ड करूंगा। आप एक ऐसे ही मेरे व्यूअर ने एच एल के बारे में पूछा था, उसने सत्ताईस सौ रुपये की पुट ली हुई है। मेरा एक ही दरख्वास्त है, कोई भी ट्रेंडिंग मार्केट में पुट ना बाई करें। अगर आप पुट में ले भी लेंगे और आप आ, कुछ थोड़ा बहुत पैसा बना भी लेंगे, बट जो मेजर रैली है वो चली जाएगी आपके हाथ से। और सिर्फ और सिर्फ जिस तरह का ट्रेंड है मार्केट का, जिस तरह का ट्रेंड है Stock का, एच ए एल का Stock एकदम ज़बरदस्त ट्रेंड में है इस टाइम पर। मैंने आपको बहुत निचले स्तरों पर बताया था, इक्कीस सौ रुपये पर बताया था, और जब ये स्प्लिट भी होता उससे पहले भी मैंने कुछ आठ सौ नौ सौ रुपये पर बताया था। और आपके साम आपके पास वो वीडियोस बिल्कुल इस चैनल पर पड़ी हुई हैं, आप जाके देख सकते हैं पुरानी वीडियोस भी। कब मैंने H L B D L के बारे में कंपैरिजन भी बताया था और उसके बाद मैंने काफ़ी नीचे स्तर पर बताया था, और अब मैंने फिर से इक्कीस सौ रुपये पर बताया है और इक्कीस सौ रुपये से मैंने उनतीस सौ का टारगेट दिया था और उनतीस के काफ़ी इस करीब आ चुका है। तो ये ध्यान रखिएगा, कोई भी ट्रेंडिंग Stock में अपोजिट पोजीशन लेने से बचिएगा, because उसमें हो सकता है आप फंस जाए। तो इसी तरह के आइडियाज़ आपको फ्यूचर में भी देखने को मिलते रहें तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो do give me a thumbs up and don't forget to share it with your friends and family as well. आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। Will see you in the next video. Thank you so much for watching this video.